कि उन्होंने लॉकडाउन का रास्ता नहीं चुना माइक्रो कंटेन्मेंट जोन का रास्ता चुना छे हजार से अधिक माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बढ़ाए इसके का रिस्पोंसिबिल्टी तैप हो सकती है उस माइक्रो कंटेन्मेंट की जोन का जो इंचार्ज होगा उसे पूछ सकते कैसे गड़बर हुआ क्यों नहीं हुआ कैसे अच्छा हुआ इसलिए जितना जोर माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर हम लगाएंगे हम इस परितिती से जल्दी बहार आएंगे और बीते डेड़ साल में जो अनुभव हमें मिले हैं जो बेस प्रक्टिसीज हमने देखी हैं हमें उसका भी पूरा इस्तमाल करना होगा कि देश के अलग अलग राज्योंने भी नए ने इनोवेटिव तरीके जुना आए आपके राज्य में होंग Hé Kugो अफसरोंगे मैं बढ़ इनोवेटिव तरीके से इन चीजों को हैंडल किया होगा कि इसको जितना ज्यादा हम प्रचारित करेंगे हमें सुवीदा होगी सात्यों हमें कोरोना वाइरस के हर वेरियंट पर भी नजर रखनी होगी क्योंकि यह बिल्कुल बहुरूपिया है बार बार अपने रंग रूप बदल देता है और उसके कारण हमारे लिए भी चुनोजिया खड़ी करता है और इसलिए हमें हर वेरियंट पर बहुत बारिकी से नजर रखनी पड़ी है मुटेशन के बाद यह कितना परेशान करने वाला होगा इस बारे में एक्सपर्स लगातार स्टडी कर रहे हैं पूरी टीम हर बढ़लाव पर नजर कर रही है ऐसे में प्रिवें प्रिंशन और ट्रीट्मेंट यह बहुत जरूरी है इन दोनों से जुड़े उपायों पर ही हमें हमारी पूरी सक्ति लगानी है पूरा फोकस इनी चीजों करना है वाइरस का प्रहाद वो दोगज की दुरी मास्क और वैक्सिनेशन के कवेश के सामने कमजोर पड़ जाएगा और यह हम पिछले डेड़ साल के अनुभव से देखा है वहीं टेस्टिंग ट्रैकिंग और ट्रिक्मेंट इसकी जो हमारी रणनिती है जो हमारा इंफर सक्तर है वो अगर बहतर होगा तो जादा से जादा जीवन बचाने में हम सफल रहेंगे यह पूरी दुनिया के अनुभवाव से प्रमानित हो चुका है और इसलिए हमें हर नागरिक को कोरोना बचाव के लिए बने नियमों का पालन करने के लिए निरंतर प्रोच्षाइद करते रहना होगा इन सबसे बार-बार यह बाते आती रहें इसके लिए प्रयास करना पड़ेगा साथियों यह सही है कि कोरोना की वज़े से टूरिजम व्यापार कारोबार यह बहुत प्रभावित हुआ है लेकिन आज मैं बहुत जोर देकर कहूंगा कि हिल स्टेशन में मार्केट्स में बीना वास्क पहने बीना प्रोटोकल का अमल किये बिना भारी बीड का उमड़ना मैं समझता हूँ यह चिंता का विशाए ठीक नहीं है कई बार हम यह तर्क सुनते हैं और कुछ लोग तो बड़ा सीना तान करके बोलते हैं अरे भाई तीसरी लहर आने से पहले हम एंजॉय करना चाहते हैं यह बात लोगों को समझाना जरूरी है कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आएगी कभी-कभी लोग सवाल पुद्देक तीसरी लहर के क्या तै behaving है तीसरी लेहर के लिए आप क्या करेंगे आज सवाल यह होना चाहिए हमारे मन में कि तीसरी लहर को आने से कैसे रोकना है हमारे प्रोटोकॉल को चुस्ती से कैसे अमल करना है अगर और ये कोरोना ऐसी चीज है वो अपने आप नहीं आती है कोई जाकर के ले आए तो आती है और इसलिए हम अगर इन चीजों को बराब बर सावधानी करेंगे तो हम तीसरी लहर को ही रोक पाएंगे आने के बाद क्या करेंगो एक विशय है लेकिन आते हुए रोकना ये प्रमुख विशय है और इसके लिए हमारे नागरिकों में सजप्ता सतर्प्ता प्रोटोकॉल का पालन इस पर हमने थोड़ा सा भी कॉंप्रोमाइज नहीं करना है और एक्सपर्ट भी बार बार ये चेतामनी दे रहे हैं कि असावधानी लापरवाई भीड़भाड ऐसे कारणों से कोरोना संक्रमन में भारी उच्छाला सकता है और इसलिए ये जरूरी है कि हर स्तर पर हर कदम गंबिरता के साथ उठाए जाए अधिक भीड़ वाले जो आयोजन रूख सकते हैं उनको हमें रोकने का प्रयास करना चाहिए साथ योग केंदर सरकार द्वारा चलाए जा रहे हैं सबको वैक्सिन मुप्त वैक्सिन अभ्यान की नौर्ट इसमें भी उतनी ही एहमियत है तीसरी लहर से मुकामले के लिए हमें वैक्सिनेशन की प्रक्रिया तेज करते रहना है हमें वैक्सिनेशन से जुड़े ब्रह्म को दूर करने के लिए सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, सैक्षणिक जितने भी लोग हैं, जितने भी सेलिब्रिटीज हैं सबको हमने जोड़ना है हर एक के मुँ से इस बात को नीचे प्रतारित करना है और लोगों को मुबिलेज भी करना है अभी नौर्थ इसके कुछ राज्यों में कीकाकरों को लेकर सरानिय काम हुआ है मैंने प्रारण में भी कहा जहां कोरोना का संक्रमन फैलने का खत्रा जादा है वहाँ वैक्सिनेशन पर और भी बल दिया जाए साथियों हमें टेस्टिंग और ट्रिक्मेंट से जुड़े इंफासेक्टर में सुधार करते हुए आगे चलना है इसके लिए हाली में केबिनेट ने 23,000 करोड रुपिये भारत सरकार ने 23,000 करोड रुपिये का एक नया पैकेज भी स्विकृत किया है नौर्थ इसके हर राज्ज को इस पैकेज से अपने हेल्थिइंफासेक्टर को बजबूत करने में बहुत मदद मिलेगी इस पैकेज से नौर्थ इसके में टेस्टिंग डाइनिस्टिक, जीनम सिक्वेंसिंग इसको बहुत बढ़ावा मिलेगा जहां केस बढ़ रहे हैं वहां तुरंट आईस्यू बेड कैपरेसेटी बढ़ाने भी इससे मदद मिलेगी विशेश रुप से हमें ऑक्सीजन पर पीडियाट्रिक कैर से जुड़े इंफासेक्रे के निर्मार के लिए तेजी से काम करना होगा पीएम कैस के माद्यम से देश भर में सैक्रो नए ऑक्सीजन प्लांट लगाये जा रहे हैं और मुझे खुशी हुई आप सभी मुख्यमंत्रियों ने इस काम में जो तेजी से प्रगद्धी हो रही है इसके लिए बहुत संतोष व्यक्त किया नौर्थ इसके लिए करीब डेड़ सो प्लांट स्विक्रूत हुए है मेरा आप सभी से आग रहे हैं कि जल्द से जल्द पूरे हो कहीं कोई बाधा ना आये इस पर भी एक द्रश्टी रखें और इसके लिए आवसे जो मेंट पावर है स्कील मेंट पावर है उसको भी तुरंट साथ साथ तैयार कर लीजिए ताकि बाध में जाकर कि वो दिक्कर ना है नौर्थ इसकी भौगलिक स्थिति को देखते हुए अस्थाई अस्पताल बनाना भी बहुत जरूरी है एक और अहम विशह है जोसे मैंने प्रारम में कहा और फिर भी एक बेन बाव ले किया ट्रेंड मेंट पावर का जो आक्सिजन प्लांट लग रहे हैं जो आईसीउ वाड बन रहे हैं जो नई मशीने ब्लॉक्स तरके अस्पतालों तक पहुचाई जा रहे हैं उनको सुचान रूप से चलाने के लिए ट्रेंड मेंट पावर भी आवशक है इससे जुड़ी जो भी मदद आपको चाहिए केंद्र सरकार वो उपलब तक कराएगी साथियों आज हम पूरे देश में 20 लांग से अधिक टेस्ट प्रति दिन करने की एक संता तक पहुच चुके हैं नौर्थ इसके हर जिले में विशेश रुप से अधिक प्रभावित जिलों में टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्टर को प्राथ्विक्ता के आधार पर बढ़ाना होगा यही नहीं रेंडम टेस्टिंग के साथ साथ हम क्लस्टर वाले ब्लॉक में एग्रेसिव टेस्टिंग करें इसको लेकर भी हमें जरूरी कदम उठाने चाहिए मुझे पुरा विश्वास है कि हम सब के सामोहिक प्रयासों से देश की जनता के सहयोग से हम कोरोना संक्रमन को सीमित रखने में जरूर सफल होंगे मैं फिर एक बार आज विस्तार से नौर्टिस की चर्टा करकर करके बहुत स्पेसिफिक विश्यों पर हम चर्टा कर पाएं मुझे विश्वास है कि इन चीजों से आने वाले दिनों में नौर्टिस में जो थोड़ी बडोतरी दिख रही हैं उसको तुरंत रोकने में हमारी पूरी टीम काम करेगी और सफलता मिलेगी एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी आपको बहुत सुपकामना है जल्दी से मेरे नौर्टिस के भाई बेन करोना से